हेलो क्लास, वेलकम है आज आप सभी का। देख लेंगे important MCQ Uttarakhand Lecturer English से रिलेटेड इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं ये और सारे मिक्स रहेंगे। John Keats, Lord Tennyson, William Hazlitt, A G Gardiner, Robert Frost, इनके क्वेश्चंस हमको यहाँ मिल जाएँगे। तो हम लोग शुरू करते हैं। फिफ्टीन एमसीक्यूज रहेंगे। स्टूडेंट्स एनालिसिस जैसा कि हम लोग साथ में चलते हैं करते हुए करते हुए। Which of the following is not written by John Keats? इनमें से कौन सा जॉन कीट्स ने नहीं लिखा है? एडोनाइस ये नहीं लिखा है, ये पी बी शैले ने लिखा है। हाँ, पर इसका कनेक्शन है जॉन कीट्स से। वो ऐसे कि ये एक एलर्जी है और पी बी शैले ने जॉन कीट्स के लिए एलर्जी लिखी थी उनकी डेथ पर, शोक गीत। P B Shelley, Percy Bysshe Shelley. और ये जो हमारे जॉन कीट्स हैं, इनका लाइफ स्पैन है 1795 टू 1821। ओके, ये इनका लाइफ स्पैन है। रोमांटिक पोइट है ये और ये इनका एलेजी एडोनाइस इनकी याद में लिखी गई थी। Next question is who succeeded Wordsworth as a poet laureate in 1850? तो 1850 के में वर्ड्सवर्थ के बाद कौन बना था? सक्सीडेड यानी इनके बाद, ठीक है, तो वो थे हमारे लॉर्ड टेनिसन। स्टूडेंट देख लीजिए वर्ड्सवर्थ को सक्सीड किसने किया था? लॉर्ड टेनिसन ने 1850 में। वर्ड्सवर्थ बने कब थे? तो वो बने थे 1843 में बने थे पोएट लॉरियट। कब तक? अपनी डेथ तक। 1850 में ही इनकी डेथ हुई थी। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और रॉबर्ट साउदे जो थे वो वर्ड्सवर्थ के पहले थे। ये सीक्वेंस पूछ लिया जाता है आगे पीछे के कौन क्या किसके पहले था। तो रॉबर्ट साउदे के बाद वर्ड्सवर्थ के बाद हमारे अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन, ये इनका सीक्वेंस है। ये बने थे 1843 में और अब इनकी डेथ तक, फिर उनकी 1850 में इनकी मृत्यु के बाद बन गए थे अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन। और अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन भी जो बने थे ना, ये भी अपने डेथ तक ही अंटिल हिज डेथ 1892 तक बने रहे थे पोएट लॉरियट। सीक्वेंस है, ईयर्स हैं, इसके बनते हैं questions. The term negative capability is associated with John Keats. Questions का लेवल आप देख रहे हैं कि ठीक ठाक ही है, इतना डीप भी नहीं है। अगर आपने अच्छे से हर चैप्टर, हर ऑथर को आपने सरफेस लेवल पे भी पढ़ा है और वो आपको अच्छे से याद है तो आपके आंसर सारे क्लियर जाएँगे बिल्कुल। तो ये नेगेटिव कैपेबिलिटी जो टर्म है जॉन कीट्स का है। Next question is let us go then you and I when the evening is spread out against the sky like a patient etherized upon a table. Who wrote these lines? So the answer is T.S. Eliot, Thomas Stearns Eliot, American born England settled. Okay, ऐसा इनका बनता है। तो ये जो लाइंस हैं लेट अस गो, ये टी एस इलियट की हैं। टी एस इलियट का लाइफ स्पैन है 1888 से लेकर 1965। एंड ये जो है, ये जो लाइंस हैं किस वर्क की हैं? The love song of जे अल्फ्रेड प्रूफ्रॉक, और प्रूफ्रॉक अकेला भी लिखा रहता है। तो ये लाइंस इनकी, इन्हीं के प्रूफ्रॉक वर्क की हैं, टी एस एलियट के। Who is the author of the poem Sohrab and Rustum? इस ऑथर, इस पोएम के ऑथर कौन है? मैथ्यू अर्नोल्ड है। नरेटिव पोएम है, 1853 में पब्लिश हुई थी Sohrab and Rustum. Which of the following is not a poem by Kamala Das? So the answer is Tejuri. कहीं तेजुरी लिखा होता है, कहीं जेजुरी भी लिखा होता है ऐसे। तो ये क्या है ना, ये एक प्लेस है पूना में, सिटी इन पूना या प्लेस इन पूना, तेजुरी या जेजुरी। ये अरुण कोलाटकर का वर्क है। अरुण कोलाटकर इंडियन राइटर जो हमारे हैं, कोलाटकर। और स्टूडेंट्स ये ये जो है ना, इन्होंने ट्रैवल किया था इस प्लेस का, तो वही अपना नरेट नरेट किया था तेजुरी अरुण कोलाटकर का। अभी हमारे सिलेबस में से कमला दास है, तो ये तीनों अच्छे से याद कर लीजिए। The Freaks, my grandmother's house and a hot noon in Malabar, ये इनकी कमला दास जी के वर्क है। Which of the following poems of Wordsworth has the subtitle growth of poet's mind? The prelude इसका आंसर है। देखिए ग्रोथ ऑफ पोइट्स माइंड ये प्रिल्यूड का एक सब टाइटल भी है। ओके, एंड इसको इनकी स्पिरिचुअल ऑटोबायोग्राफी भी कहते हैं। ये जो है इन्होंने लिखना तो बहुत पहले शुरू कर दी थी, लेकिन ये पब्लिश 1850 में, जो 1850 में इनकी डेथ हुई थी, तब तक भी ये पब्लिश नहीं हो पाई थी। और इनकी डेथ के बाद इन द सेम ईयर ही ये पब्लिश हुई थी। इनकी वाइफ ने इसको पब्लिश कराया था स्टूडेंट्स, और ये टाइटल भी ये जो है न, इन्होंने, इनकी वाइफ ने ही दिया था इसको, द प्रल्यूड। बिल्कुल इन्होंने उस अपने दौरान का भी टाइटल नहीं दिया था। In which collection of Robert Frost Birches was published? Robert Frost के ये जो नेम है स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा हमको आते हैं और कंफ्यूज करते हैं, तो बिल्कुल हम इनको करेक्ट क्लियर कर लेंगे। तो बर्चेस जो है इनकी एक पोयम है जो कि है इनके माउंटेन इंटरवल में, माउंटेन इंटरवल पोयम कलेक्शन है, ये पोयम कलेक्शन है माउंटेन इंटरवल, और ये इनका थर्ड माउंटेन इंटरवल। अब जैसे बी फॉर बर्चेस है तो याद रखना कि बी जिसमें भी है उसमें नहीं है, ये बॉय नहीं है, और बी बॉस्टन में भी ये बर्चेस नहीं है। ऐसे अगर कैसे याद करें, याद करने का तरीका, क्योंकि पढ़ा तो इसको हम कई बार चुके हैं इनकी बायोग्राफी में और पता नहीं कहाँ कहाँ। अच्छा, तो ये इनके जो है, पहला है बॉयज़ विल पोइट्री कलेक्शन, बिल्कुल समझ के चलेंगे। बॉयज़ विल फर्स्ट कलेक्शन है इनका, आ बॉयज़, आ यानी one first collection. And second है इनका नॉर्थ ऑफ बोस्टन।
जो इनका कलेक्शन है सेकंड है, ठीक है, north of Boston and third है माउंटेन इंटरवल इंटरवल लास्ट में थर्ड पॉइंट पे जाके इंटरवल हो गया। कैसे भी ट्रिक लगा के हमें याद रखना है। फर्दर रेंज भी इन्हीं का ही वर्क है, लेकिन ये काफ़ी आगे 1936 में पब्लिश हुआ था। इनके पब्लिशिंग ईयर देख लेंगे, बॉयज़ 1913 में, north of north of Boston जो सेकंड है अगले ही साल 1914 में, और एक साल छोड़ के माउंटेन इंटरवल आया था हमारा 1960 में, तेरह चौदह सोलह। तो ऐसे कैसे भी आप प्लीज़ इन्हें अच्छे से याद कर लें, इनसे क्वेश्चंस आते हैं और कंफ्यूज हो जाते हैं। बर्चेस हमारा माउंटेन इंटरवल में है, थर्ड इनका ये पोइट्री कलेक्शन है। In which of the following works does not belong to Sarojini Naidu, तो इसमें रिट जाती है क्योंकि ये सारे ही इनके ही हैं, मतलब ऐसा। और इसलिए क्योंकि जब ऐसे क्वेश्चंस भी दिए जाते हैं, निगेटिव मार्किंग होती है, तो जो होशियार बच्चे जिनके सारे हंड्रेड में से हंड्रेड फुल मार्क्स ऐसे आएँगे कि वो इसको जो ऐसे है उस पर लगाए ही ना कुछ। तो which of the following poem has been written by Stephen Spender, इसमें से कौन सी पोएम स्टीफन स्पेंडर की है? So the answer is to my daughter. To my daughter is the correct answer for this Stephen Spender. To which century did Charles Lamb belong? अब आप क्वेश्चंस का पैटर्न समझ रहे हैं, किसी की सेंचुरी पूछ ली, किसी का वर्क्स पूछ लिया, किसी का कैसे पेन नेम पूछ लिया, तो ये आपको बाकियों के भी याद करना है, not only of Charles Lamb, जितने भी राइटर्स हैं उनकी भी सेंचुरीज फोकस करके चलो। एक राइटर उसकी सेंचुरी, उसकी कंट्री, लाइफ, डेथ और बर्थ प्लेस, डेथ प्लेस, इतने ये सेवन टू एट पॉइंट्स होते हैं, तथ्य फैक्ट बनते हैं हर राइटर के। तो अब यहाँ चार्ल्स लैम्ब की सेंचुरी पूछी है, ये बिलोंग करते हैं हमारे नाइनटीन सेंचुरी को, क्योंकि इनका जो लाइफ स्पैन है क्या है, सत्रह सौ पचहत्तर से लेकर अट्ठारह सौ चौंतीस, thirty four, eighteen thirty four तक। तो ये जो एटीन से जो हमारी नाइनटीन चलेगी तो इसको नाइनटीन सेंचुरी कहते हैं ना, ऐसा नाइनटीन सेंचुरी में आ जाएँगे हमारे। What was the pen name of A G Gardiner? A G Gardiner, Alfred George Gardiner. पहले तो ए जी का ही फुल फॉर्म देखो, ऐसा आपके मन में खुद से ही आ जाना चाहिए देखते ही साथ। ऐसे शॉर्ट में लिखे हैं तो क्या होगा फुल नेम, पहुंचो गूगल पे, पहुंचो बुक पे। What was the pen name of A G Gardiner? Pen name is Alpha of the Bluff, Alpha of the Bluff. Alfred George Gardiner 1865 to 1946 इनका लाइफ स्पैन है। एंड ये हमारे इनका एक इम्पॉर्टेंट फेमस वर्क है, that is Prophets Priest and Kings. Prophets Priest and Kings यानी कि जो देवदूत होते हैं, संत और राजा, ऐसे। तो इसको याद रखेंगे आप। From Next question, from whom did Francis Bacon derive his concept of essay? So Montaigne है इसका आंसर, इन्होंने यहाँ से अपना कॉन्सेप्ट लिया, ये तो थे ही father of essays. Which of the following is not a work of William Hazlitt? इनमें से कौन सा विलियम हैजलिट का वर्क नहीं है? So the answer is Tales from Shakespeare, ये हमारे चार्ल्स लैम का है। टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर ये इन्होंने और इनकी सिस्टर ने लिखा था मिलके, चार्ल्स लैम के। अच्छा, तो बाकी देख लेंगे ध्यान से। The plain speaker, table talk, the round table William Hazlitt के हैं। हैजलिट बिल्कुल ध्यान रखें, table, round table, table talk, table है ना, प्लेन स्पीकर ऐसे। Which of the following belongs to A G Gardiner? इनमें से कौन सा ए जी गार्डनर को बिलोंग करता है? तो answer is pillars of society, ये इनका वर्क है। बाकी आप ऑप्शन देख लेंगे तो उनको मैं क्लियर कर दूं। The essays of Elia Charles Lamb का है। स्केचेस एंड विच एसेज ये आपका विलियम हैजलिट का है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है क्योंकि विलियम हैजलिट सिलेबस में है। Sketches and essay. Wit and humour कोई मुशरल हसन है, उनका ये वर्क है। ये ट्रेन टू पाकिस्तान आपका खुशवंत सिंह का है। तो आज के लेसन में इतने ही क्वेश्चन स्टूडेंट, और इसी सीरीज़ को इसमें टोटल सेवेंटीज क्वेश्चन है। शायद ये शायद का ये कंफर्म पुराना एक पेपर है आपका प्रीवियस, तो वहाँ से मैं ये क्वेश्चन डिस्कस कर रही हूँ। हमको सिर्फ क्वेश्चन चाहिए, कहीं से भी मिले। ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चंस मुझे, मेरे सामने आए हैं तो डिस्कस करेंगे उसको। और कम्युनिटी में जो भी मैंने विलियम हैजलिट का पिक डाला है उसको पढ़ लीजिए। एक टॉम जॉन्स है, वो नॉवल है हेनरी फील्डिंग का, उसका डिटेल है, ऐसे जस्ट कुछ कुछ, तो वो भी प्लीज़ देख लीजिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। इवन आपका first paper, general paper, then आपका subject. Thank you so much for watching. Thank you so much for watching this lesson. खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए। जय हिंद।